Subject Go में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राजकुमार सिंह, आप देख रहे हैं Subjectgo. आइए सीखते हैं आज का अध्याय। Subjectgo में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राजकुमार सिंह, आप देख रहे हैं Subjectgo. आइए सीखते हैं आज का अध्याय। आज हम सीखेंगे कि एक्सेल से किसी भी चार्ट को MS powerpoint के अंदर एम्बेड कैसे कर सकते हैं। जैसे कि एक्सेल का आपने कोई फाइल बना रखा है और उसमें कोई चार्ट आपने तैयार कर रखा है, तो उस चार्ट को एक्सेल के अंदर से आपको powerpoint के अंदर भी दिखाना है अब, और वो दोनों जगह होना चाहिए, यानी कि एक्सेल के अंदर भी और powerpoint के अंदर भी। क्योंकि जब आप कोई भी चीज़ चेंजेस करेंगे, कोई वैल्यू या नंबर चेंज करेंगे एक्सेल के अंदर, तो वो चीज़ जो है यहाँ पे जो powerpoint में आपने एम्बेड किया है इसमें भी दिखना चाहिए। तो वो आप कैसे कर सकते हैं उसके बारे में यहाँ पे सीखेंगे। तो चलिए सीखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे एक्सेल ओपन कीजिए। तो अपने कंप्यूटर में स्टार्ट बटन पे क्लिक करके यहाँ से जो भी एक्सेल आप यूज़ कर रहे हैं 2007 या 10 या 13 ओपन कर सकते हैं, या फिर अपने कंप्यूटर में विंडो बटन के साथ आर दबाइए और उसके बाद यहाँ पे रन फाइल आता है, इसके अंदर आपको टाइप करना है Excel, E X C E L Excel, और उसके बाद यहाँ ओके पे क्लिक कीजिए तो एक्सेल ओपन हो जाएगा। तो देखिए एक्सेल ओपन हो गया। अब यहाँ पे मैं राइट हैंड साइड में यहाँ पे नीचे प्लस बटन पे क्लिक करके जूम कर लेता हूँ एक्सेल को। ये मैंने जूम कर लिया। अब मैं यहाँ पे टाइप करूँगा स्टूडेंट नेम, ये मैंने दिया स्टूडेंट नेम। उसके बाद दूसरे सेल में आने के लिए मैं दबाऊंगा कीबोर्ड से टैब बटन, दूसरे सेल में मैं आ गया। यहाँ पे मैं टाइप करूँगा मार्क्स, और उसके बाद देखिए यहाँ पे जो स्टूडेंट नेम हमने टाइप किया है ये थोड़ा सा यहाँ पे छिप रहा है, तो यहाँ पे जो कॉलम है इस पर डबल क्लिक कीजिए तो ये फिक्स हो जाएगा, इस तरह से बड़ा हो गया। अब इसके अंदर हम नाम देंगे, तो नाम में दे देते हैं रोहित, उसके बाद मोहन, सोहन, उसके बाद रवि, उसके बाद अमित, उसके बाद राजन। ये मैंने नाम दे दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कुछ यहाँ पे स्टूडेंट के नाम लिख दिए। यहाँ पे मैं मार्क्स लिखूंगा तो मार्क्स मैं इस तरह से डाल देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। ये एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ चार्ट एक। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया। अब हम इसमें से समझते हैं कि सबसे ज़्यादा मार्क्स जो है वो किसके आए हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पे इसे पूरा सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद पहले एक चार्ट बनाना है। तो चार्ट बनाने के लिए कहाँ पे जाएंगे, इसे पूरा सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद Insert में जाइए। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये चार्ट ब्लॉक है। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे बहुत सारे चार्ट यहाँ पे कैटेगरी वाइज आप ले सकते हैं। जो भी चार्ट आपको लेना हो वो आप यहाँ पे क्लिक करके ले सकते हैं, या आप फिर यहाँ पे सिंपल ये कॉलम दिख रहा है इस पर क्लिक कीजिए तो यहाँ से कॉलम वाला जो चार्ट है वो बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कॉलम वाला सिंपल सा जो चार्ट है वो मैं आपको बना के सिखाऊंगा। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये चार्ट यहाँ पे बन के आ गया। देखिए यहाँ पे ये चार्ट बहुत ही बड़ा बना है तो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं।
और यहाँ पे इसे उठा के रखते हैं। तो अब देखिए हमने रख दिया और माउस जो है हम कहीं दूसरी जगह क्लिक कर लेते हैं सेल में। अब देखिए यहाँ पे आ गया, ये रोहित है, मोहन का, सोहन का, रवि, अमित, राजन। अब इनमें से देख के आप पता लगा सकते हैं कि सबसे ज़्यादा नंबर किसके आए हैं। तो देखिए यहाँ पे सबसे ऊंचा कौन सा जा रहा है, ये वाला जा रहा है, ये और एक ये है, तो ये भी फिर भी डाउन है, लेकिन ये जो है सबसे ज़्यादा है मोहन का। तो यहाँ पे चेक करते हैं, मोहन यहाँ पे है तो मोहन के हैं 89 नंबर, तो देखते हैं 89 से ऊपर कोई है नहीं है। तो ये मोहन वाला जो है ये सबसे ऊंचा इसलिए है क्योंकि मोहन के जो है सबसे ज़्यादा नंबर आया है। तो इस तरह से चार्ट जो है शो होता है। अब इस चार्ट को हमें कहाँ पे दिखाना है, powerpoint के अंदर। तो उसके लिए क्या करेंगे, अपने कंप्यूटर में स्टार्ट बटन पे क्लिक करके powerpoint ओपन कर सकते हैं यहाँ पे, या फिर ऑल प्रोग्राम में जाइए, उसके बाद नीचे स्क्रॉल कीजिए और यहाँ पे एक फोल्डर मिलेगा आपको आपके कंप्यूटर में, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखिए सब कुछ मिल जाएगा, एम एस वर्ड भी यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है, एक्सेल भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा और powerpoint देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्लिक करके powerpoint ओपन कर सकते हैं। और अगर बात करें कि powerpoint को दूसरे तरीके से कैसे ओपन करेंगे, तो एक तरीका और मैंने आपको बता रखा है कि विंडो बटन के साथ आर दबाइए तो आपके पास ये रन फाइल खुलता है, जिसे हम रन कमांड बॉक्स भी कहते हैं। और इसके अंदर आपको टाइप करना होता है powerpoint, यानी कि power P N T, power P N T. देखिए जब आप पावर पी एन टी टाइप करेंगे तो पावर पी एन टी टाइप करने के बाद देखिए यहाँ पे ओके बटन है, इस पर क्लिक करना है तो powerpoint जो है खुल के आ जाएगा। क्योंकि powerpoint पूरा टाइप नहीं करना होता है, आपको सिर्फ पावर पी एन टी लिखना होता है। अगर आपने powerpoint नहीं सीखा है अभी तक तो Subjectgo चैनल पे पहले से powerpoint के बारे में पूरा वीडियो डला हुआ है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ पे क्लिक करके आप पूरा powerpoint और एक्सेल जो है सीख सकते हैं। तो चलिए यहाँ से आप powerpoint ओपन कर लेते हैं। ये देखिए powerpoint ओपन हो गया। अब इसे यहाँ पे मैक्सिमाइज करते हैं। अब देखिए यहाँ पे powerpoint ओपन हो गया। अब यहाँ पे हमें जो है उस चार्ट को लाना है। तो चार्ट को लाने के लिए क्या करेंगे, सिंपल एक्सेल में जाइए और इस चार्ट पे यहाँ पे क्लिक करना है, इसके लाइन पे, इस पे। तो ये चार्ट पूरा देखिए इस तरह से सेलेक्ट हो गया। उसके बाद यहाँ पे कॉपी करना है, क्लिक करके कॉपी कर लीजिए या फिर अपने कंट्रोल के साथ सी दबा सकते हैं कीबोर्ड से। तो मैं यहाँ पे कॉपी पे क्लिक करूँगा, ये कॉपी हो गया। उसके बाद आते हैं powerpoint के अंदर और यहाँ पे करना है पेस्ट। तो अपने कीबोर्ड से कंट्रोल बटन के साथ वी दबाइए, यानी कि कंट्रोल दबाइए और कंट्रोल दबा के रखना है और वी दबाना है तो पेस्ट हो जाएगा। या फिर आप यहाँ पे जाइए और यहाँ पे कीजिए पेस्ट स्पेशल या फिर पेस्ट। तो मैं पेस्ट करता हूँ पहले। तो देखिए पेस्ट करने पे ये आ गया इस तरह से। यहाँ पे इसे साइज़ बढ़ा लेते हैं।
अब देखिए यहाँ पे सिंपल सा मैंने पेस्ट करके दिखाया है, तो देखिए इस फाइल में पहले से powerpoint पे पीछे कुछ लिख रहा है, लिखा हुआ है, तो वो भी यहाँ पे आ रहा है। तो अभी हम इसको डिलीट करते हैं पहले चार्ट को, और चार्ट को डिलीट करके इसे भी डिलीट कर देते हैं। इस पर क्लिक करके इस लाइन पे क्लिक कीजिए और डिलीट कीजिए। इस तरह से क्लिक, लाइन पे क्लिक कीजिए, लाइन पे क्लिक करके और उसके बाद कीबोर्ड से डिलीट बटन दबाइए तो डिलीट हो गया ये। अब बिल्कुल ये देखिए साफ है एरिया। अब हम पेस्ट करते हैं, तो यहाँ पे जाते हैं, कॉपी हमने कर रखा है पहले से, तो पेस्ट करते हैं। तो देखिए ये आ गया चार्ट, और यहाँ पे इसे थोड़े बड़ा कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से चार्ट। अब यहाँ पे ये चार्ट बहुत ही छोटा दिख रहा है क्योंकि powerpoint में मैंने पे पेस्ट किया है, तो इस वजह से यहाँ पे थोड़ा सा छोटा हो गया है। तो आप खींच के बड़ा जितना आप करना चाहे। अब यहाँ पे देखिए जितने भी यहाँ पे स्टूडेंट थे, मार्क्स थे, वो सभी चीज़ें आपको यहाँ पे भी दिख रहा होगा, देख सकते हैं आप। लेकिन अब मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि ये हमने बिल्कुल सिंपल तरीके से पेस्ट किया है। अगर आप एक्सेल के अंदर जाए और आपने कहा कि नहीं सबसे ज़्यादा नंबर तो इसके हैं मोहन के, लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा नंबर किससे देना है, रवि को देना है। मान लेते हैं कि रवि को देना है, तो रवि को हम कर देते हैं निन्यानवे, ठीक है, इसे हमने निन्यानवे नंबर दे दिया। तो रवि को जब हमने निन्यानवे दिया, उसके बाद देखिए यहाँ पे एक्सेल के अंदर सबसे ऊपर कौन सा आ गया, आप यहाँ पे कॉलम देख सकते हैं, यहाँ पे ये जो रॉ यहाँ पे दिखा रहा है ये कौन सा आ गया, देख सकते हैं यहाँ पे रवि का, यहाँ पे लिखा हुआ है नीचे नाम रवि, ये सबसे ज़्यादा ऊपर आ गया। तो इस तरह से यहाँ पे चेंज हो गया। लेकिन अगर powerpoint के अंदर जाए तो यहाँ पे रवि चेंज हुआ, देखते हैं तो रवि जो है देखिए यहाँ पे चेंज हो रखा है, ऊपर देखिए यहाँ पे रवि देख सकते हैं आप इस तरह से। उसके बाद एक बार फिर से चेंज करते हैं, एक्सेल में चलते हैं और इस बार हम सबसे ज़्यादा नंबर किसे देंगे, इस बार हम सबसे ज़्यादा नंबर देंगे रोहित को, फर्स्ट वाले को देते हैं सबसे ज़्यादा नंबर, इसे हम देते हैं डायरेक्ट 500, ठीक है 500। तो देखिए सबसे ऊंचा आप देखिए रोहित हो गया यहाँ पे, बाकी सब डाउन में है लेकिन रोहित सबसे ज़्यादा है यहाँ पे। तो इसमें चलते हैं आप powerpoint में, तो देखते हैं यहाँ पे रोहित, देखिए यहाँ पे रोहित जो है सबसे ज़्यादा यहाँ पे चल रहा है। तो इस तरह से आप जो है powerpoint में पेस्ट कर सकते हैं किसी भी चार्ट को, तो इसे कहते हैं एम्बेड करना। अब एक तरीका और मैं बताता हूँ आपको एम्बेड करने का। ये तो बहुत ही आसान था कि सिंपल सा आपने यहाँ पे क्लिक किया और पेस्ट हो गया चार्ट। उसके बाद आप चाहे तो यहाँ पे एक और ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं, पेस्ट स्पेशल का। पेस्ट स्पेशल अगर करना चाहे आप तो कर सकते हैं। तो चलिए वो भी दिखाता हूँ आपको। ये था ये था कि चार्ट को हमने एक्सेल से powerpoint में कैसे एम्बेड किया और साथ में लिंक भी हो रखा है, दोनों चार्ट में काम एक साथ हो रहा है तो यानी कि लिंक हो रखा है। यहाँ पे देखिए एक्सेल में भी चेंजेस हो रहा है और powerpoint में भी चेंजेस हो रहा है, तो दोनों जगह जो है चार्ट लिंक हो रखा है एक दूसरे से। तो अब हम करते हैं इसे डिलीट, powerpoint में जो ये चार्ट है इसे कर देते हैं डिलीट, यहाँ पे क्लिक करके और डिलीट कर दिया हमने। अब फिर से हम यहाँ पे एक्सेल में जाते हैं और इस चार्ट को करते हैं यहाँ पे कॉपी।
और उसके बाद powerpoint के अंदर जाएंगे। आप powerpoint के अंदर मैंने आपको यहाँ पे करके दिखाया था पेस्ट, तो पेस्ट में क्या था कि जो भी चेंजेस हम एक्सेल में करेंगे वो यहाँ पे भी दिखेगा, हो जाएगा अपने आप। लेकिन अब हमें करना है पेस्ट स्पेशल, तो क्लिक करते हैं इसमें। पेस्ट स्पेशल में दो ऑप्शन मिलता है आपको, एक तो मिलता है कि सिंपल आप पेस्ट कर सकते हैं, एक मिलता है पेस्ट लिंक, यानी कि लिंक करना है एक्सेल से या नहीं करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ आपको पेस्ट। तो पेस्ट करूँगा मैं तो देखिए ये आ गया, पेस्ट हो गया, देख सकते हैं इस तरह से ये पेस्ट हो गया। लेकिन ये एक्सेल से लिंक है या नहीं है इसे चेक करने के लिए हम एक्सेल में जाएंगे और यहाँ पे कोई भी वैल्यू करते हैं, जैसे रोहित को नंबर दे देते हैं बिल्कुल जीरो, इसे जो है जीरो मिला है, डबल जीरो, ठीक है। तो रोहित देखिए यहाँ पे बिल्कुल कुछ नहीं आ रहा, यहाँ पे बिल्कुल खाली है। आप चलते हैं powerpoint के अंदर, यहाँ पे देखते हैं तो देखिए रोहित जो है बिल्कुल जीरो यहाँ पे हो रखा है। तो ये यहाँ पे जो है काम कर रहा है, यानी कि लिंक हो रखा है। उसके बाद इसे फिर से डिलीट करते हैं और अब यहाँ पे जाते हैं, अब करते हैं पेस्ट स्पेशल में पेस्ट लिंक, यानी कि लिंक के तौर पे पेस्ट करना है, हमें एक्सेल से यहाँ पे लिंक कराना है। तो करने के लिए ओके करते हैं, तो देखिए यहाँ पे लिंक हो गया। तो लिंक हो चुका है। अब देखिए लिंक करने से क्या फ़ायदा होता है, जब भी आप किसी भी चार्ट को एक्सेल से powerpoint के अंदर लिंक करते हैं तो लिंक करने के दो तरीके होते हैं। एक तो आप सिंपल पेस्ट कर दीजिए तो भी लिंक हो जाएगा, और एक आप पेस्ट स्पेशल के अंदर जाके यहाँ पे पेस्ट स्पेशल जो यहाँ पे ऑप्शन आ, आता है यहाँ पे पेस्ट लिंक, इस पर क्लिक करके अगर लिंक करते हैं तो आपको क्या मिलता है वो दिखाता हूँ। तो आपको ये एक्सेल का बिल्कुल रियल चार्ट मिलेगा। रियल कहने का मतलब है कि थोड़े साइज बड़े होंगे, जैसे आप एक्सेल में रखे होंगे चार्ट को उसी तरह से यहाँ पे भी powerpoint के अंदर आपको देखने को मिलता है। तो अब काम भी यहाँ पे वही चीज़ करेगा, लेकिन थोड़ा सा जो राइटिंग का था, टेक्स्ट जो था, मैटर जो था, वो थोड़ा सा यहाँ पे साइज उसका बढ़ा रहेगा। यानी कि जैसे यहाँ पे आपने साइज़ थोड़ा सा बढ़ा रखा है तो वही साइज़ आपको यहाँ पे भी मिलेगा powerpoint के अंदर। तो ये मैंने आपको यहाँ पे दिखाया कि किस तरह से आप एक्सेल से किसी भी चार्ट को powerpoint के अंदर एम्बेड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर अभी तक आपने Subjectgo चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके Subjectgo चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में वहां पे बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे आने वाले नए वीडियो आपको सबसे पहले मिल पाए और आप देख पाए। और देखते रहिए Subjectgo और सीखते रहिए। धन्यवाद, thank you. Subjectgo के इसी तरह से आने वाले नए वीडियो सबसे पहले देखने और सीखने के लिए अगर अभी तक आपने Subjectgo चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके Subjectgo चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाले नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल पाए और आप देख पाएँ। और देखते रहिए Subjectgo और सीखते रहिए। धन्यवाद, thank you.